हेलो एवरीवन, अगर आपको lauki खाना एकदम पसंद ना हो तो इस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा, यानी कि वीडियो को एकदम भी स्किप नहीं करना है। यहाँ पे मैंने एक lauki लिया है, lauki को हाफ पीसेस में मैंने कट कर लिया है। इतनी सी lauki से आप बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बना सकते हैं और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ऐसा नाश्ता बन के तैयार होगा जिसका स्वाद आप भुलाए ना भुला पाएंगे। ये एक पार्टी स्टार्टर भी है, यानी कि पार्टीज़ में भी आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है, इस नाश्ते को आप चार से पाँच घंटे पहले बना के रख सकते हैं। ये कुरकुरे के कुरकुरे ही बने रहते हैं। चार से पाँच घंटे के पहले भी आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं और जब आपका पार्टी स्टार्ट हो उसमें आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही crispy सा नाश्ता बन के तैयार होता है फ्रेंड्स। और ये जो छिलका है ना फ्रेंड्स, इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे, यानी lauki तो lauki, lauki के छिलके भी हम नहीं फेंकेंगे। इससे हम एक बहुत ही अच्छी सी टेस्टी सी चटनी बना के तैयार करेंगे। तो छिलके को आप साइड में रखिए और lauki को अच्छे से ग्रेट कर लीजिए। और lauki को आप पहले वॉश करके पील कीजिएगा, यानी कि lauki के छिलके का भी इस्तेमाल करेंगे हम, इसीलिए वॉश करके ही इसे आप पील कीजिएगा। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ये नाश्ता बनके तैयार होता है फ्रेंड्स। अगर बच्चे आपके lauki नहीं खाते हों तो इस तरीके से आप उन्हें lauki खिला सकते हैं। lauki में आप जानते ही हैं बहुत सारे गुण होते हैं, इसीलिए lauki को अपने डाइट में ज़रूर से शामिल करें। यहाँ पे मैंने lauki को ग्रेट कर लिया है। अब चलिए चलते हैं आगे के प्रोसेस में। ये देखिए, इसके अंदर जो है ना थोड़े बीज भी आ गए हैं। अगर आपको बीज पसंद ना हो तो बीज को आप हटा सकते हैं। मैंने थोड़े से बीज को ले लिया है, थोड़े से को मैंने हटा लिया था और थोड़ा सा बीज मैंने छोड़ दिया है। इसका इस्तेमाल आप चटनी में कर सकते हैं, लेकिन बीज का इस्तेमाल भी ज़रूर से करना चाहिए। अब चलिए इसे हम साइड में रखते हैं और थोड़े से हरी मिर्च और प्याज, अदरक और धनिया की पत्ती को कट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ प्याज लिया है, चार हरी मिर्च, एक टुकड़ा अदरक, थोड़े से धनिया के पत्ते। आपको अगर प्याज बहुत ही पसंद हो तो एक प्याज भी आप ले सकते हैं। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जितना तीखा पसंद करते हो उतना ही लीजिएगा। बच्चे खा रहे हो तो थोड़ा कम ही लीजिएगा। अब छोटे-छोटे पीसेस में सभी को आप कट कर लीजिए। बच्चों के टिफ़िन में भी आप इस नाश्ते को पैक करके दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनके ये तैयार होते हैं और बनाने में आपको मात्र बीस मिनट ही लगेंगे, अगर आपने lauki वगैरह को पहले से ही ग्रेट करके रखा है तो। तो चलिए यहाँ पे सभी की कटिंग हो चुकी है, चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। गैस पे हम एक कढ़ाई को गर्म कर लेंगे। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए इसमें आप एक टीस्पून जितना तेल डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। बहुत ही हेल्दी तरीके से आज मैं इस नाश्ते को तैयार कर रही हूँ। थोड़ा सा इसमें आप जीरा डाल दीजिए और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे करी लीव्स लिया है। ये करी लीव्स थोड़े से ड्राई हो गए थे, मैं इन्हें ड्राई करके ही फ्रिज में स्टोर करती हूँ। उसे भी डाल दीजिए, अगर हो तो ज़रूर से डालिएगा, वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब कटे हुए प्याज को इसमें डाल दीजिए और प्याज को आप दो से तीन मिनट जितना भून लीजिए।
प्याज बहुत अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें आप हरी मिर्च और अदरक को डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने लाल वाली मिर्च ली है, जो हरी मिर्च लाल हो जाती है ना, वही हरी मिर्च है। अब इसे भी आप 30 सेकंड जितना पका लीजिए ताकि हरी मिर्च का भी कच्चापन निकल जाए। उसके बाद इसमें हम डालेंगे जो हमने लौकी को ग्रेट करके रखा था, उसे आप इसमें डाल दीजिए। अब इसे जो है ना आपको तीन से चार मिनट जितना भून लेना है। यहाँ पे फ्लेम को आप हाई रख सकते हैं। हाई फ्लेम पे आप इसे बहुत अच्छे से भून लीजिए ताकि लौकी में जो भी पानी है ना वो अच्छे से ड्राई हो जाए और लौकी का कच्चापन भी निकल जाए। इस तरीके से लौकी को थोड़ा सा भून लीजिएगा तो लौकी में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आ जाता है और ये नाश्ता जो है ना और भी टेस्टी बन के तैयार होता है। तो तीन से चार मिनट जितना आप इसे भून लीजिएगा। ये देखिए, तीन से चार मिनट जितना मैंने इसे भून लिया है, कलर चेंज हो गया है। बहुत अच्छे से ज़रूर से भून लीजिएगा और थोड़ा सा क्वांटिटी भी रिड्यूस हो गया है। अब इसी स्टेज में इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स, एक टीस्पून इसमें मैं ऑरिगेनो डाल रही हूँ। आपके पास ऑरिगेनो हो तो ज़रूर से डालिएगा, वरना आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो कटोरी पानी। कोई भी कटोरी या ग्लास आप ले सकते हैं, उसी के हिसाब से आप इसमें दो कटोरी या दो कप पानी डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हमें इसे एक बॉईल आने तक पका लेना है और फ्लेम को यहाँ पे हाई या मीडियम आप रख सकते हैं। बहुत अच्छे से एक बॉईल आने दीजिए ताकि लौकी जो है ना थोड़ी सी पक भी जाए। ये देखिए एक बॉईल आ चुकी है। अब इसे आप मिक्स कर लीजिए। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी, यानी कि एक कटोरी मैं यहाँ पे सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। ध्यान रखिएगा मेज़रमेंट को। यहाँ पे मैंने दो कटोरी पानी लिया था और एक कटोरी मैंने यहाँ पे सूजी लिया है। इसी हिसाब से आपको मेज़रमेंट लेना है। अब बहुत अच्छे से इसे आप मिक्स कर लीजिए और बहुत अच्छे से इसे पका लीजिए। पाँच से छः मिनट आपको लग सकते हैं इसे पकाने में। और यहाँ पे फ्लेम को आप लो ही रखिएगा। लो फ्लेम पे इसे आप तब तक पकाइए जब तक कि ये बहुत अच्छे से ड्राई ना हो जाए। और आपको इसे लगातार चलाते हुए पकाना है ताकि ये जले नहीं। ये देखिए बहुत अच्छे से ये ड्राई हो चुका है और कढ़ाई को इसने छोड़ दिया है। इसी तरीके से आपको भी इसे पका लेना है। अब यहाँ पे आप गैस को बंद कर दीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से ड्राई हो चुकी है। लेकिन गैस बंद करने के बाद भी आपको इसे चलाते रहना है क्योंकि नीचे से जो है ना cooking प्रोसेस चलता रहता है, इसलिए थोड़ी देर आप इसे चलाते रहिए। ये देखिए बहुत बढ़िया से ये ड्राई हो चुका है। अब इसी स्टेज में इसमें हम डालेंगे थोड़े से धनिया के पत्ते जो हमने कट करके रखे थे, उसे आप इसमें डाल दीजिए और इसे जो है ना आप लास्ट में डालिएगा। बहुत अच्छे से इसे आप मिक्स कर लीजिए। लास्ट में डालने से क्या होगा ना, इसका फ्लेवर जो है ना बहुत ही बढ़िया सा आएगा, इसीलिए धनिया की पत्ती को पहले नहीं डालना है। बहुत अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब चलिए इसे हम ठंडा कर लेते हैं। जब तक ये ठंडा होगी तब तक हम क्या करेंगे, हमने जो लौकी के छिलके रखे हैं ना, उसकी हम चटनी बना लेंगे। एक बार अगर आप इस चटनी को बना लेंगे तो हमेशा जो है ना धनिया की चटनी छोड़ के इसे ही बनाएँगे। एक तवा को मैंने गरम कर लिया है, थोड़ा सा मैंने तेल डाल दिया है, हाफ टी स्पून जितना। अब यहाँ पे मैंने चार हरी मिर्च और पाँच मैंने यहाँ पे लहसुन लिया है। थोड़ी देर इसे पका लेंगे। थोड़ा सा इसमें आप जीरा डाल दीजिए। अब जो ये लौकी के छिलके हैं ना, इसे डाल दीजिए। उसके बाद बहुत अच्छे से इसे आप भून लीजिए। एक से दो मिनट जितना आप इसे भून लीजिए ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और बहुत ही बढ़िया सा कलर भी आ जाए। अब स्वाद के अनुसार यहीं पे आप नमक डाल दीजिए। जितना नमक खाते हैं उस हिसाब से नमक डाल दीजिएगा। उसके बाद दो से तीन मिनट जितना आपको इसे पका लेना है ताकि लौकी के छिलके अच्छे से पक भी जाए और इसका कच्चापन भी निकल जाए। इस तरीके से अगर आप एक बार इस चटनी को बनाएँगे तो धनिया की पुदीने की चटनी आप भूल जाएँगे। बहुत ही टेस्टी ये चटनी बनके तैयार होती है और हेल्थ के लिए आपको पता ही है, बहुत ही हेल्दी है ये। तो लौकी के छिलके का भी इस्तेमाल ज़रूर से कीजिएगा। एक टुकड़ा मैंने यहाँ पे अदरक डाल दिया है। अगर आपको अदरक पसंद हो तो ज़रूर से डालिएगा, वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। बहुत अच्छे से मैंने इसे पका लिया है। अब चलिए गैस को बंद कर देते हैं। उसके बाद इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। उसके बाद ही इसकी हम चटनी बनाएँगे। अब चलिए एक ग्राइंडिंग जार ले लेते हैं और ग्राइंडिंग जार में जो है ना इन सभी को हम डाल देते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट ये चटनी बनके तैयार होती है फ्रेंड्स, तो एक बार इसी तरीके से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। एक बार अगर आप इसे बना लेंगे तो हमेशा जो है ना लौकी आप किलो किलो ख़रीद के लाएंगे। ये लीजिए मैंने डाल दिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच जितना भुजिया और एक से दो चम्मच जितना आप इसमें भुने हुए मूंगफली के दाने डाल दीजिए। दोनों को ज़रूर से डालिएगा। अगर आपके पास मूंगफली के दाने ना हो तो आप यहाँ पे चना दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। भुना हुआ चना दाल ले सकते हैं या भुना हुआ तिल भी ले सकते हैं। अब आधा नींबू को आप इसमें निचोड़ दीजिए ताकि बहुत ही चटपटा ये चटनी बन के तैयार हो। उसके बाद बिना पानी डाले आप इसे एक बार चला लीजिए। एक बार चलाने के बाद ज़रूरत होने से आप इसमें पानी डाल लीजिएगा। जितना गाढ़ा आपको चटनी पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिए। उसके बाद बहुत अच्छे से यानी बहुत ही स्मूथ से इसका आप चटनी बना लीजिए। बहुत ही स्मूथली आप इसे ग्राइंड कर लीजिए और आपका बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी सा चटनी बनके तैयार हो जाएगा। ये लीजिए चटनी बनके तैयार हो चुका है। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए चटनी में कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है और बहुत ही टेस्टी ये चटनी बनके तैयार हुई थी। एक बार चटनी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे इसे आप कटोरी में निकाल लीजिए और ये जो ग्राइंडिंग जार में चटनी लगी हुई है ना, इसका आप क्या कर सकते हैं, आटा लगा सकते हैं। पानी डाल के बहुत अच्छे से आप आटा लगा सकते हैं और बहुत ही बढ़िया सा रोटी या पराठा बना सकते हैं। और इस चटनी को आप तीन से चार दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। अब चलिए हम चलते हैं लौकी और सूजी के तरफ। बहुत अच्छे से मिक्सचर जो है ना ठंडा हो चुका है और ठंडा होने के बाद और भी ये ड्राई हो चुका है। अब इसे हमें बहुत अच्छे से नीट कर लेना है। एक से दो मिनट जितना आप इसे नीट कर लीजिए ताकि बहुत ही स्मूथ सा टेक्सचर आ जाए।
और अगर आपको ये मिक्सचर जो है ना बहुत ज़्यादा मॉइस्चर लगे, यानी कि गीला लगे, तो आप क्या करें, इसमें थोड़ा सा चावल का आटा डाल दें। चावल के आटा से जो है ना और भी कुरकुरा ये नाश्ता बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा ये गीला लग रहा था, तो मैंने क्या किया है, दो चम्मच भर के इसमें चावल का आटा डाल दिया है। चावल का आटा ज़रूर से डालिएगा, थोड़ा सा ही डालिएगा लेकिन ज़रूर से डालिएगा। और अगर आपको बहुत ज़्यादा गीला लगे तो दो से तीन चम्मच जितना भी आप आटा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो ही चम्मच डाला है। दो चम्मच डाल के आप इसे बहुत अच्छे से नीट कर लीजिएगा। ये देखिए बहुत बढ़िया से मैंने इसे नीट कर लिया है और बहुत ही बढ़िया सा ये डो बन के तैयार हो चुका है। ये एकदम भी गीला नहीं है। अगर आपका डो बहुत ज़्यादा गीला हो तो एक से दो चम्मच और चावल का आटा आप डाल सकते हैं। इससे जो है ना और भी ये कुरकुरा बन के तैयार होता है। बहुत ही स्मूथ सा डो बन के तैयार हो चुका है। अब चलिए हम नाश्ता बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा ताकि ये चिपके नहीं। उसके बाद थोड़ा सा पोर्शन आप ले लीजिए। उसके बाद बहुत अच्छे से इसे आप चिकना कर लीजिए। बहुत ही स्मूथ सा ये डो बन के तैयार हुआ है, इसीलिए बहुत ज़्यादा चिकना नहीं करना पड़ेगा। अब इसे आप फ्लैट कर दीजिए और बीचों बीच जो है ना आप इसमें होल कर दीजिए। इस तरीके से आपको इसमें होल कर देना है। ये देखिए, इस तरीके से अगर आप इसमें होल कर देते हैं तो बहुत ही कुरकुरा ये नाश्ता बन के तैयार होता है। यानी कि चारों तरफ से जो है ना बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। इसी तरीके से आप सारे को बना के तैयार कर लीजिए। ये देखिए सभी को बना के आप तैयार कर लीजिए। उसके बाद ही इसे हम फ्राई करने के प्रोसेस में चलेंगे। बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बन के तैयार होता है फ्रेंड्स, इसीलिए ज़रूर से एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा भुना हुआ तिल लिया है। अब क्या करना है, हमें तिल में इसे कोट कर लेना है। बहुत ज़्यादा कोट नहीं करना है, बस हल्के हाथों से भी आप इसे कोट कर सकते हैं, या इस नाश्ते के ऊपर भी आप थोड़ा सा तिल डाल सकते हैं। ये देखिए बहुत ज़्यादा तिल जो है ना इसमें लग गया है, लेकिन इतना तिल का इस्तेमाल नहीं करना है। थोड़ा सा भी आप कर सकते हैं, या तो इसे टोटली आप स्किप भी कर सकते हैं। सभी को आप इसमें कोट कर लीजिए, लेकिन तिल डालने से जो है ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। सभी को मैंने तिल में कोट कर लिया है। ये देखिए थोड़े से हल्के भी किए हैं, थोड़े ज़्यादा भी किए हैं। अब चलिए इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद ही सभी को आप तेल में प्लेस कीजिएगा और फ्लेम को जो है ना यहाँ पे हाई रखना है। हाई फ्लेम पे आपको इसे फ्राई करना है। थोड़ी देर के बाद जो है ना फ्लेम को हम मीडियम करेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे बहुत अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट जितना आपको इसे टच नहीं करना है। जैसे ही दो से तीन मिनट हो जाए आप क्या कीजिएगा, इसे फ्लिप कर दीजिएगा। उसके बाद जो है ना फ्लेम को मीडियम करके या लो करके आप इसे तब तक फ्राई कीजिए जब तक कि बहुत ही बढ़िया सा कलर ना आ जाए। एक बैच को फ्राई करने में आपको चार से पाँच मिनट लग सकते हैं। बहुत अच्छे से आप इसे फ्राई कर लीजिए ताकि बहुत ही कुरकुरा ये नाश्ता बनके तैयार हो। ये देखिए चार से पाँच मिनट के बाद बहुत ही बढ़िया सा कलर आ चुका है। कलर को देख के ही आपको पता लग रहा होगा कि कितना crispy ये बनके तैयार हुआ है।
बहुत ही crispy ये बन के तैयार होती है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें हमने सूजी डाला है, साथ ही हमने चावल का आटा भी डाला है और बहुत ही हेल्दी तरीके से इसे हमने बनाया है लौकी से। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है और खाने में यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार होती है। आप इसे कभी भी बना सकते हैं, जब भी आपके घर में कोई मेहमान आए तो भी आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। सभी को निकाल लीजिए। देख सकते हैं बहुत ही crispy ये नाश्ता बन के तैयार हुई है। अब सेकेंड बैच को भी आप इसी प्रोसेस से फ्राई कर लीजिए। ये देखिए बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी पैक करके दे सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी है, इसीलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। चार पैक कर देने से भी आपको सारा पोषण मिल जाएगा। बहुत ही crispy बन के तैयार होती है, यानी कि चार से पाँच घंटे के बाद भी ये एज इट इज़ रहती है, यानी कि crispy ही रहती है। अब चलिए लौकी के छिलके की चटनी को भी हम सर्व कर लेते हैं। इसके साथ जो है ना ये नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो एक बार दोनों को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और बनाने के बाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। ये देखिए चटनी भी बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुई थी, तो जब तक आप इसे बनाएंगे नहीं तब तक आपको यकीन नहीं होगा। बहुत ही crispy ये बन के तैयार हुई थी। ये देखिए कितने सारे क्रैक्स आए हैं, यानी कि बहुत ही crispy जो है ना ये बाहर से बने हुए थे और अंदर से जो है ना ये बहुत ही नरम होते हैं। एक बार अगर आप इस नाश्ते को इसी तरीके से बना लेंगे तो हमेशा जो है ना आप इस नाश्ते को बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही healthyrecipes है फ्रेंड्स, तो ज़रूर से इस रेसिपी को अपने डाइट में शामिल कीजिएगा। छोटी मोटी किटी पार्टी में भी बना सकते हैं या गेट टुगेदर में बना सकते हैं या शाम के snacks में भी आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है, तो एक बार रेसिपी को ट्राई करना तो बनता ही है। और इस तरीके से बना के आप इसे फ्रिज में पाँच से छः दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। बच्चों को टिफ़िन में देना हो तो सुबह सुबह आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं, यानी कि इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा और ढेर सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।